Hello friends, welcome back to my channel study with MSA। आज की वीडियो में हम एक शॉर्ट स्टोरी की समरी देखने वाले हैं कि जिसका टाइटल है The Necklace, यानी कि गले में पहने जाने वाला हार, जिसको हम नेकलेस कहते हैं। और कहीं-कहीं इस स्टोरी का टाइटल The Diamond Necklace भी दिया गया है। ये स्टोरी लिखी गई थी Guy De Maupassant के द्वारा। समरी की शुरुआत करने से पहले हम राइटर के बारे में कुछ डिटेल्स देखें। हमारे जो राइटर हैं उनका पूरा नाम Henri Rene Albert Guy de Maupassant था। उनका जन्म 5 अगस्त 1850 में फ्रांस में हुआ था और उनकी डेथ 6 जुलाई 1893 में फ्रांस में ही हुई थी। उनकी कुछ फेमस शॉर्ट स्टोरीज देखी जाए, सबसे पहले है the Horla, two friends, mother savage, the piece of string, useless beauty और पायरट। समरी की शुरुआत करने से पहले हम इसके कुछ कैरेक्टर्स देखें तो इसमें मुख्य तीन कैरेक्टर हैं। सबसे पहले है मथिल्डे लोइसेल, उसके बाद है उनके हस्बैंड एम लोइसेल और है मैडम फॉरेस्टर। ये तीनों इस कहानी के मुख्य पात्र हैं। यहाँ पर एम लोइसेल जो है वो एजुकेशन डिपार्टमेंट में एक क्लर्क है और मथिल्डे लोइसेल एक खूबसूरत नौजवान लड़की है कि जिसकी शादी एम लोइसेल के साथ हो जाती है। यहाँ पे मथिल्डे लोइसेल हमेशा अमीर होने के सपने देखती रहती है, पर बदकिस्मती से उसकी शादी एम लोइसेल के साथ हो जाती है। मैडम फॉरेस्टर कि जिसके पास से मथिल्डे डायमंड नेकलेस लेती है और उसी नेकलेस के साथ इस कहानी में एक ट्विस्ट आता है। तो अब ज़्यादा समय ना वेस्ट करते हुए शुरू करते हैं आज की हमारी ये वीडियो। तो कहानी की शुरुआत होती है मथिल्डे से, जो कि एक मिडिल क्लास लड़की है। वो दिखने में सुंदर और आकर्षक है, पर खूबसूरत और आकर्षक होने के बावजूद उसके पास अपर क्लास की लड़कियों के जैसा कोई एडवांटेज नहीं है। ना ही उसे दहेज में कुछ मिला, ना ही वो किसी फेमस फैमिली से बिलोंग करती है और ना ही बाकी और कोई चीज़ जिसकी एक लड़की को उम्मीद होती है। यानी कि जो चीज़ें एक अमीर खूबसूरत देखने वाली लड़की के पास होती है, ऐसी कोई भी चीज़ उसके पास नहीं थी। उसके दिमाग में हमेशा एक ही ख्याल चलता रहता है कि बस उसे अमीर बनना है। बट अनलकीली उसका जन्म एक क्लर्क की फैमिली में हुआ है, जिन्होंने उसकी शादी एक क्लर्क के साथ ही कर दी कि जिसका नाम एम लॉयसल है। यहाँ पर एम लॉयसल के मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन में एक क्लर्क है। मथिल्डे को जैसे तैसे करके बस अमीर बनना है, इसलिए वह अपने वास्तविक जीवन से नफरत करने लगी है और पूरा दिन उन बातों के सपने देखने में बिताती है जो उसके पास नहीं है, और ये सब सोचकर उन चीज़ों के उसके पास न होने पर दुखी होती है। उसके पास एक सामान्य घर है, पर उसमें अच्छा खासा फर्नीचर है, पर फिर भी एक अमीर इंसान के पास जो चीज़ें होनी चाहिए वो चीज़ें उसके पास नहीं थी। इसलिए वो जब भी अपने घर में किसी चीज़ को देखती तब वो दुखी हो जाती। उसे हमेशा शिकायतें रहती कि मेरे पास ये नहीं है, मेरे पास वो नहीं है, मेरे पास ये चीज़ होनी चाहिए, ये चीज़ इससे भी बेहतर होनी चाहिए, घर में अच्छा खासा फर्नीचर होना चाहिए, घर में हर जगह कारपेट बिछे होने चाहिए, घर का किचन आलीशान होना चाहिए, उसके पास बड़ी वाली स्लीपिंग आर्म चेयर होनी चाहिए, अच्छे से अच्छे गहने होने चाहिए, घर के हर रूम में परफ्यूम लगा होना चाहिए। ऐसे कई सारे ख्यालात उसके दिमाग में चलते रहते हैं।
उसके घर में एक मेड भी रखी है जो उसके घर का सारा काम करती है और उस मेड को देखकर उसे अपनी सामान्य स्थिति का लगातार एहसास होता रहता है। वो अपने पास जो कुछ है उससे अधिक पाने के सपने देखती है। उसका जो हस्बैंड है वो बहुत ही अच्छा इंसान है। वो अपने बीवी की हर ख्वाहिश पूरी करने की अपनी तरफ से पूरी कोशिश करता है। वो हमेशा उसे खुश देखना चाहता है। एक दिन की बात है कि एम लॉयसल अपने बॉस की पार्टी का इनविटेशन लेकर घर आता है। उसे ये इनविटेशन पाने के लिए काफ़ी मशक्क़त करनी पड़ी थी। वो एक एनवेलप में ये इनविटेशन लेकर घर आता है और अपनी बीवी को देता है। वो उसे सरप्राइज़ देना चाहता था, पर मथिल्डे का अपने स्वभाव के अनुसार पहला रिएक्शन तो उसकी गलतियां निकालना ही होता है। वो जैसे ही उस इनविटेशन को पढ़ती है तो उसे फेंक देती है और कहती है कि मैं इस पार्टी में नहीं जा सकती। एम लॉयसल के कई बार पूछने पर वो कहती है कि उसके पास पहनने के लिए कोई अच्छे कपड़े नहीं हैं, तो वो इतनी बड़ी पार्टी में उसके पास जो कपड़े हैं वो तो पहन के बिल्कुल भी नहीं जा सकती। अब एम लॉयसल को पता नहीं चलता कि अब उसे क्या करना चाहिए। वो उसे कहता है कि मैं तुम्हें ड्रेस खरीद कर दूंगा, पर अगर वो ज़्यादा महंगा ना हुआ तो। तब मथिल्डे सोच समझ कर उससे कहती है कि मुझे सिर्फ 400 फ्रैंक्स दे दो, मैं उनमें अपना ड्रेस खरीद लूँगी, यानी कि मैं मैनेज कर लूँगी। अब ये रकम भी एम लॉयसल के लिए थोड़ी बड़ी थी, पर उसने अपने लिए राइफल खरीदने के लिए कुछ पैसे बचा कर रखे थे। उसने अपनी बीवी के खुशी के खातिर वो 400 फ्रैंक्स उसे दे दिए। अब मथिल्डे ने ड्रेस तो खरीद लिया, पर अब एक और प्रॉब्लम थी। इस बार उसकी कंप्लेन थी कि उसके पास पहनने के लिए कोई अच्छी सी ज्वेलरी नहीं है। तब लॉयसल उसे सलाह देता है कि उसे अपनी फ्रेंड मैडम फॉरेस्टर के पास जाना चाहिए, वो काफ़ी अमीर है, उसके पास से तुम्हें कुछ ना कुछ ज़रूर मिल जाएगा, तुम्हें इन कपड़ों पर पहनने के लिए कोई अच्छी सी ज्वेलरी उनके पास से ज़रूर मिल जाएगी। मथिल्डे को भी लगता है कि हाँ ये बात सही है। वो अपनी फ्रेंड मैडम फॉरेस्टर के पास जाती है, वो उनसे बातचीत करती है और उन्हें अपनी प्रॉब्लम बताती है। तब मैडम फॉरेस्टर अपने पास रही कई सारी ज्वेलरीज उसे दिखाती है। वो उनके पास से अलग-अलग तरह की ज्वेलरीज ट्राई करती है, पर अंत में वो उन्हें एक डायमंड नेकलेस दिखाते हैं। मथिल्डे को वो पसंद आ जाता है और वो उनसे वो नेकलेस थोड़े दिनों के लिए ले लेती है। अब वो पार्टी वाली रात आती है। ये मथिल्डे की लाइफ का सबसे सुहाना दिन था, उसके जीवन की सबसे सुहानी घड़ियाँ थी। जब वो पार्टी में जाती है तो हर कोई उसको देख रहा होता है, उसकी खूबसूरती से हर कोई उसकी तरफ अट्रैक्ट हो रहा होता है। ये देखकर वो बहुत रोमांचित हो जाती है। हर कोई उसके साथ अपना परिचय कर रहा होता है। ये सब चीज़ों से उसे बहुत ही ज़्यादा खुशी मिल रही थी। वह और उसका हस्बैंड जो कि पार्टी में किसी कोने में सो रहा होता है, वे दोनों 4 बजे तक वहीं पर रुकते हैं। उसके बाद एक कैब पकड़कर घर वापस आ जाते हैं। पर जब वे दोनों घर आते हैं तब उन्हें पता चलता है कि मथिल्डे के गले में जो डायमंड नेकलेस था वो गायब था। वो दोनों बहुत ज़्यादा घबरा गए। उन्होंने उस हार को ढूंढने की पूरी कोशिश की। एम लॉयसन ने पूरा दिन, यहाँ तक कि अगला हफ्ता भी शहर में हार ढूंढने में बिताया। उसने पुलिस स्टेशन और न्यूज़पेपर में भी इसके बारे में बात की, पर वो हार उन्हें नहीं मिला। अंत में लॉयसल और मथिल्डे ने डिसाइड किया कि अब उनके पास सिर्फ एक ही रास्ता है कि मैडम फॉरेस्टर को नया हार खरीद कर दे दिया जाए। एम लॉयसल मथिल्डे को कहता है, तुम मैडम फॉरेस्टर को बता दो कि वो हार उनसे टूट गया है और उन्होंने उसे रिपेयरिंग के लिए दिया हुआ है। तब तक वे दोनों किसी भी तरह से नए हार का इंतज़ाम करेंगे और उन्हें वापस लौटा देंगे। मथिल्डे बिल्कुल वैसा ही करती है। वे दोनों एक के बाद एक कई सारी ज्वेलरी शॉप पर जाते हैं। अंत में उन्हें एक स्टोर पर बिल्कुल वैसा ही नेकलेस दिख जाता है जैसे कि मैडम फॉरेस्टर के पास से उन्होंने लिया था और वो अभी उनसे खो गया है। पर वह हार बहुत ही ज़्यादा महंगा था। जब उन्होंने उसकी कीमत पूछी तो उसने चालीस हज़ार फ्रैंक्स कहा और अंत में वो छत्तीस हज़ार फ्रैंक्स में उसे देने के लिए मान गया। तब एम लॉयसल ने उनसे कहा कि तुम सिर्फ तीन दिनों के लिए इस हार को किसी को भी मत बेचना, तीन दिनों के बाद मैं आकर इसे खरीद लूँगा। ये छत्तीस हज़ार फ्रैंक्स उसके लिए अपने जीवन की पूरी कमाई से भी दुगना था। ये कीमत उसकी पूरी सेविंग से भी डबल थी। उसने जैसे तैसे करके पैसों का इंतज़ाम किया और वो हार खरीद लिया और ये हार खरीद कर उन्होंने मैडम फॉरेस्टर को दे दिया। पर इसके लिए वह बहुत बड़े कर्जे में डूब गया। ये हार खरीदने की वजह से ये दोनों बहुत ज़्यादा गरीबी में चले गए। उन्हें अपना फ्लैट भी बेचना पड़ा। घर में जो मेड थी उसे भी उन्हें निकालना पड़ा। उनकी जो कंफर्टेबल लाइफस्टाइल थी वो सब उन्हें छोड़ना पड़ा। और सबसे बड़ी लॉस कि मथिल्डे ने अपना लुक खो दिया, यानी कि बहुत ज़्यादा काम करने की वजह से उसकी जो खूबसूरती थी वो भी उसने खो दी। मथिल्डे को अब घर का सारा काम करना पड़ा और एम लॉयसल अपना काम पूरा करने के बाद शाम को एक मर्चेंट के अकाउंट का काम करने लगा। दस साल तक कड़ी मेहनत मशक्क़त करके उन्होंने अपना सारा कर्जा चुका दिया। अब एक दिन की बात है कि एक दिन शाम को मथिल्डे वॉक के लिए निकलती है। तब वह मैडम फॉरेस्टर को देखती है जो कि पहले की तरह ही यंग और खूबसूरत दिखाई दे रही थी। मथिल्डे उनके पास जाती है पर मैडम फॉरेस्टर पहली नज़र में उसे पहचान नहीं पाती। तब वो कहती है कि मैं मथिल्डे हूँ, तुम्हारी पुरानी दोस्त। तब वो गौर से देखती है तो उसे पहचान जाती है और आश्चर्यचकित हो जाती है। वो दोनों बात कर रहे होते हैं। अब जबकि उन्होंने पूरा कर्जा चुका दिया था तो मथिल्डे ने उन्हें सब कुछ सच सच बताने का निर्णय किया। उसने नेकलेस की पूरी कहानी और अपने दस साल की स्ट्रगल के बारे में उन्हें सब कुछ बताया। ये सब सुनकर मैडम फॉरेस्टर एकदम से चौंक गई। वो बिल्कुल ही शॉक हो गई। ये सब सुनने के बाद अंत में उन्होंने बताया कि जो नेकलेस उनसे खो गया था वो नकली था और उसकी कीमत सिर्फ पाँच सौ फ्रैंक्स थी, सिर्फ और सिर्फ पाँच सौ फ्रैंक्स। और इसी के साथ ये कहानी यहाँ पर समाप्त हो जाती है। अब कहानी की थीम को देखा जाए तो सबसे पहली थीम है honesty is the best policy. अगर मथिल्डे और एम लॉयसल ने उन्हें सच सच बता दिया होता तो उन्हें अपने दस साल, अपनी जीवन के बेशकीमती दस साल नहीं गंवाने पड़ते, पर उन्होंने अपना सच न बताकर अपने जीवन के बहुमूल्य दस साल गंवा दिए उस चीज़ के पीछे जो नकली थी। तो ये थी आज की हमारी वीडियो। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। तो फिर से मुलाकात होगी ऐसी ही किसी वीडियो के साथ। तब तक के लिए good bye and take care.